अप्षब्थेदि कैसे हैं अप सब आसा करती हूं। अब सब अच्छे होंगे। अक्चली क्या है न मुझे घर पर एक ग्लास मिला पढ़ा हुआ था सोचा इसमें क्यों न ग्लास बेंटिंग किया जाए मुझे ग्लास मिला न नहीं आता तो करने से क्या फर्क पड़ता है मैंने पेपर पे एक वनमान जी के ड्रोइंग कर लिया था उसके उपर मैंने ग्लास रखकर इस तरह प्लाक एक्रेट कलर से आउट लेइन फस्ट बना रही हूँ उसके बाद धिरे धिरे अलग अलग कलर अड़ करेंगे तो चले करते हैं जैसे हम पेपर में कलर करते हैं उसी तरह हम इसमें भी कलर करेंगे पर पेपर में हम जो कलर पहले देते हैं इसको हम ग्लास पेंटिंग में बाद में देंगे और जो पेपर में हम बाद में देते हैं उसे हम ग्लास पेंटिंग में पहले देंगे तो आप देरे दरे कर लेंग हम पहले देंगे उसके बाद हम बेस कलर उसको यूज करेंगे ठीक है चलो देखते हैं इसमें एक मज़े की बात बताओं अगर आपका कलर इधर हुदर हो गया है तो आप उसे ठीक कर सकते हैं किसे ठीक करेंगे आप प्रास में थोड़ा पाने ले लेजिए जो जगह आप ठीक नहीं लग रहा है उस जगह पाने थोड़ा थोड़ा करके लगा लीजिए तो वह निकल जाएगा तो आप उसको ठीक कर लेंगे बाद में तो हेना मज़े के बाद अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सेयर करना ना भूले अगर इस चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा ओके थैंक यू बाई बाई अबयोगा ओक नए बाई हैं